सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 12 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है कि अभी हुए Commonwealth Games 2022 में किस देश की एम्मा मैक्योन ने अकेले 56 देशों से ज्यादा मेडल जीते हैं? तो आंसर होगा इसका ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया की 18 वर्षीय तैराक हैं ये एम्मा मैककॉन, जिन्होंने Commonwealth Games 2022 में एक अनूठा रिकॉर्ड बनाया है। उन्होंने Commonwealth Games 2022 में छप्पन देशों से ज्यादा मेडल जीत लिए। वो तैराक हैं, स्विमर हैं, तो उन्होंने तैराकी में अलग-अलग स्पर्धाओं में एक ब्रोंज, एक सिल्वर और छह गोल्ड यानी कि टोटल आठ मेडल जीते इन्होंने। वैसे इस Commonwealth Games 2022 में टोटल 72 बहत्तर देशों ने हिस्सा लिया था, जिसमें से हम क्या कह रहे हैं, इन्होंने अकेले ही छप्पन देशों से ज्यादा मेडल जीत डाले हैं। और अकेले कितने? आठ मेडल, जिसमें से छह गोल्ड है। और इस तरह से एक इन्होंने अनूठा रिकॉर्ड बनाया। कहां से हैं ये? ऑस्ट्रेलिया से हैं। और आप जानते हो Commonwealth Games 2022 में टॉप पे कौन है? ऑस्ट्रेलिया है। सेकंड पे इंग्लैंड है, तीसरे पे है कनाडा और चौथे पे है भारत। और मैं आपको याद दिला दूं, मैंने परसों ही इससे संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उनका एक स्पेशल वीडियो बना के डाल दिया और आप प्रैक्टिस कर सको इसके लिए उन सभी थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की क्विज भी बना करके कल अपलोड कर दी है। कहां पर? आपके crack EXAM Application पे। अच्छा, अब जिस जिसने वो वीडियो देख लिया उन उनसे एक प्रश्न मैं पूछूंगा, बताओ भारत के वो कौन से खिलाड़ी हैं जिन्होंने अकेले ही चार मेडल जीते हैं, जिसमें से तीन गोल्ड हैं और एक सिल्वर है। और जिसने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा वो जरूर देख लेना। वो एक वीडियो देखने के बाद आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपके एग्जाम में यहां से डेफिनेटली क्वेश्चन बनेगा, तो ये जानते हुए उसे मिस मत करना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ अभी हाल ही में किसे मरणोपरांत कर्नाटक रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा पुनीत राजकुमार को। तो कर्नाटक सरकार दिवंगत कन्नड़ एक्टर सुपरस्टार पुनीत राजकुमार को मरणोपरांत कर्नाटक रत्न अवार्ड से सम्मानित करेगी। अभी इसकी घोषणा कर्नाटक के जो मुख्यमंत्री हैं बसवराज बोम्मई उन्होंने की है। आपको याद होगा पिछले साल दिल का दौरा पड़ने से उनका निधन हो गया था और पुनीत राजकुमार ये कर्नाटक रत्न अवार्ड से सम्मानित होने वाले दसवें व्यक्ति होंगे। अच्छा, अशोक सूता का नाम आपने जरूर सुना होगा। सी आई आई क्वालिटी रत्न अवार्ड 2021 इनको मिला था। बीवी दोषी अभी रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से इनको सम्मानित किया गया था। ये भारतीय वास्तुकार है, आर्किटेक्ट है। और चारुदत्त मिश्रा हिम तेंदुए के संरक्षण के लिए व्हीटली गोल्ड अवार्ड मिला था इनको, तो इनके नाम भी याद रखना। बढ़ते आगे। चलो फिर बताओ, अगस्त 2022 में रविंद्र नाट्य मंदिर में 22वें भारत रंग महोत्सव का शुभारंभ किया गया। किसने किया शुभारंभ? प्रश्न में एक्चुअली ये पूछ रहे हैं। तो आंसर होगा भगत सिंह कोश्यारी। महाराष्ट्र के राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी।
अभी इन्होंने मुंबई में रविंद्र नाट्य मंदिर में 22वें भारत रंग महोत्सव का शुभारंभ किया और पीएल देशपांडे महाराष्ट्र कला अकादमी के द्वारा संयुक्त रूप से मुंबई में हमारे स्वतंत्रता सेनानियों को श्रद्धांजलि देने के लिए पांच दिवसीय नाट्य उत्सव ये आयोजित किया जा रहा है। अभी 9 अगस्त को शुरू हुआ ये और 13 अगस्त तक चलेगा। और राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय के निदेशक जो हैं प्रोफेसर रमेश चंद्र गौड़, उन्होंने इस कार्यक्रम की अध्यक्षता की। अच्छा, वैसे महाराष्ट्र के भी नए मुख्यमंत्री बने थे, क्या नाम है? एकनाथ शिंदे, एक ही तो है। अच्छा, मंदिर की बात है, कुछ मंदिर जो अभी न्यूज में थे वो आप याद रखना, जैसे कि उमिया माता मंदिर पूछ सकते हैं कहां पर है, गुजरात में है। कालिका माता मंदिर मिलेगा आपको गुजरात में। जगत गुरु श्री संत तुकाराम महाराज शिला मंदिर ये पुणे में है। रामप्पा मंदिर तो आप जानते ही हो, जिसे रुद्रेश्वर मंदिर भी कहते हैं, ये आपको मिलेगा तेलंगाना में। अभी हमारा थर्टी नाइन्थ नंबर का वर्ल्ड हेरिटेज साइट बना था ये। और चालीसवां साइट कौन सा बना? धोलावीरा बना है, जो कि एक हड़प्पा स्थल है। कहाँ पे मिलेगा? गुजरात में। याद रखना ये। बढ़ते आगे, चलो बताओ, हाल ही में कौन प्रयोगशाला में हीरो को विकसित करने वाले निर्माताओं को निधि देने के लिए नीति तैयार करने वाला पहला भारतीय Bank बना है? तो आंसर होगा स्टेट Bank ऑफ India. तो एसबीआई ये लेबोरेटरी में हीरो को विकसित करने वाले निर्माताओं को निधि देने के लिए पॉलिसी तैयार करने वाला पहला इंडियन Bank बन गया है। आप जानते हो, एक तो जो हीरे होते हैं वो जमीन से निकलते हैं, वो हैं नेचुरल हीरे, पर आर्टिफिशियल भी तो हीरे बनाए जाते हैं जो नेचुरल जैसे ही होते हैं। अब ये जो नई पॉलिसी लेकर के आएगा वो सिंथेटिक हीरे के उत्पादन के लिए जो भी लोग कारखाना लगाना चाहते हैं उनके लिए ये पॉलिसी आएगी, ये भाई हम ये मशीन खरीदना चाहते हैं इसके लिए, तो वहां के लिए। एसबीआई की बात करें उससे पहले आप मुझे बताओ, यूनियन Bank ऑफ India के अभी पहली महिला एमडी सीईओ कौन बनी थी? ए मणि मेखलाई बनी थी। और Union Bank of India account aggregator ecosystem पर लाइव होने वाला ये पहला पब्लिक सेक्टर Bank बना। अभी कोटक महिंद्रा Bank आप जानते हो आईटी पोर्टल के साथ एकीकृत होने वाला ये पहला Bank बना। और आईसीआईसीआई इसने कैंपस पावर नाम से एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था। अच्छा, स्टेट Bank ऑफ India के अध्यक्ष कौन है? दिनेश कुमार खारा है। मुंबई में आपको हेडक्वार्टर मिलेगा। इसकी टैगलाइन होती है the banker to every Indian. अभी एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडी सीईओ बने थे कौन? पारितोष त्रिपाठी। और एसबीआई के जो पूर्व अध्यक्ष हैं कौन? रजनीश कुमार। उन्होंने एक बुक लिखी है जिसका नाम है द कस्टोडियन ऑफ ट्रस्ट। और श्रीनगर नगर में जो डल झील है वहां पे तैरता हुआ एटीएम खोलने वाला ये पहला Bank बना था। और अगर एसबीआई जनरल इंश्योरेंस की हम लोग बात करें तो इसने अभी नया स्वास्थ्य बीमा वर्टिकल लॉन्च किया था, हैशटैग बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ अभियान शुरू किया था, और साइबर वॉल्ट एज बीमा योजना इसने शुरू की है, और आरोग्य संजीवनी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी भी लॉन्च की थी। तो ये सब याद रखना। बढ़ते हैं आगे।
चलो बताओ, अगस्त 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये किस राज्य में स्थित दूसरी पीढ़ी यानी कि सेकेंड जनरेशन के इथेनॉल संयंत्र प्लांट को राष्ट्र को समर्पित किया इन्होंने, यानी कि उद्घाटन किया? तो आंसर होगा हरियाणा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरियाणा के पानीपत में टू जी इथेनॉल प्लांट का उद्घाटन किया। इससे किसानों को लाभ होगा और प्रदूषण में भी कमी आएगी। और ये जो प्लांट है ये देश में जैव ईंधन यानी कि बायोफ्यूल के उत्पादन और उपयोग को बढ़ावा देगा। चलो आप कमेंट बॉक्स में जब तक लिख के बताओ, अभी बायोफ्यूल डे हमने जैव ईंधन दिवस कब मनाया था? तो इस टू जी इथेनॉल प्लांट का निर्माण इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा किया गया। लागत कितनी आई? 900 करोड़ रुपए। इस प्लांट के माध्यम से किसानों को जो पराली जलाते हैं ना वो खेतों में, तो उसके बेहतर इस्तेमाल में मदद मिलेगी। मतलब ये किसानों को पराली की समस्या से छुटकारा दिलाने के लिए एक आसान और स्थायी विकल्प होगा। इससे किसानों की इनकम भी बढ़ेगी। कैसे? क्योंकि इसमें लगभग दो लाख टन चावल की भूसी का उपयोग होगा इस प्लांट में। तो वो कहां से लाएंगे? किसानों से ही तो लेंगे। तो किसानों को उसके बदले पैसा मिलेगा। तो किसानों को पैसा मिलेगा तो तीन चीजें हो गई, पराली की समस्या मतलब उनको जलाना नहीं पड़ेगा, उससे प्रदूषण नहीं होगा, किसानों को इनकम की इनकम भी हो जाएगी, के आम गुठलियों के भी दाम, और हमारा एनवायरनमेंट भी सही रहेगा। और इससे सालाना लगभग तीन करोड़ लीटर इथेनॉल उत्पन्न भी किया जाएगा, यानी कि उसका प्रोडक्शन भी किया जाएगा। तो ये और फायदा। और आपको याद होगा अप्रैल 2022 में पूर्णिया बिहार में भारत के पहले इथेनॉल प्लांट का उद्घाटन किया गया था और अभी किया गया है हरियाणा में। और आपको याद होगा इथेनॉल प्रमोशन नीति बनाने वाला पहला राज्य भी आपका कौन सा है? बिहार ही है। अब बात यहाँ पे हरियाणा की है तो ये रहा मैप में हरियाणा। देखो कैपिटल इसकी चंडीगढ़ है। आप जानते हो चंडीगढ़ में भारत का सबसे ऊंचा एयर प्यूरिफायर टावर भी लगा था। और चंडीगढ़ की ही है हरनाज संधू, सत्तरवीं मिस यूनिवर्स का खिताब जीता था इन्होंने। मुख्यमंत्री यहाँ के मनोहर लाल खट्टर हैं और गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अभी आपको याद है खेलो इंडिया यूथ गेम्स का चौथा संस्करण हुआ था, कहाँ पे? हरियाणा के पंचकुला में, जिसका शुभंकर था, मैस्कॉट था धाकड़, टॉप पे उसमें हरियाणा रहा। और हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर जी, उन्होंने एक बुक लॉन्च बुक लॉन्च की है अभी, जिसका नाम है अष्टांग योग। इस बुक को किसने लिखा? डॉक्टर सोनू फोगाट ने। और हरियाणा की है अभिलाषा बराक, इनका नाम सुना है आपने? अभी आर्मी की एविएशन विंग में शामिल होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है। और जो अभी बारहवीं राष्ट्रीय सब जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप हुई थी ना इम्फाल मणिपुर में, उसको हरियाणा ने जीता था झारखंड को हरा करके। हरियाणा सरकार ने अभी चारा बिजाई योजना भी शुरू की थी और vehicle movement tracking system mobile application को लॉन्च किया था रेत व अन्य खनन सामग्री ले जाने वाले वाहनों को ट्रैक करने के लिए। अभी हरियाणा ने ई अधिगम योजना भी शुरू की थी टैबलेट वितरित करने के लिए।
आपको याद है अभी पैंतीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला 2022, इसका आयोजन हुआ था हरियाणा के फरीदाबाद में, जिसमें थीम स्टेट कौन सा था? जम्मू कश्मीर, और भागीदार देश था, पार्टनर कंट्री था उज्बेकिस्तान। हरियाणा ने ही अभी मातृशक्ति उद्यमिता योजना भी शुरू की। अच्छा बताओ, भारत का पहला वर्ल्ड सेंटर ये कहां पे स्थापित होगा? गुरुग्राम में। और गुरुग्राम से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप याद रखो, जैसे कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर गुरुग्राम में, भारत का पहला ग्रेन एटीएम कहां पे स्थापित किया गया? गुरुग्राम में। उसके अलावा भारत का पहला मत्स्य पालन व्यवसाय इंक्यूबेटर ये भी गुरुग्राम में लॉन्च किया गया। गुरुग्राम की पहली महिला पुलिस आयुक्त कौन बनी? कला रामचंद्रन। और गुरुग्राम के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया तनिष्का कोटिया को, ये शतरंज प्लेयर है। और आप जानते हो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान, इसकी शुरुआत कहां से हुई थी? पानीपत हरियाणा से। पानीपत को याद रखना, बुनकरों का शहर भी बोलते हैं। और वो योजना शुरू कब हुई थी? 22 जनवरी 2015 को। तो ये सब याद रखना आप। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 9 अगस्त को। तो विश्व आदिवासी दिवस यानी कि international day of the world indigenous people, तो हर साल 9 अगस्त को जागरूकता बढ़ाने और दुनिया की स्वदेशी आबादी के अधिकारों की रक्षा के लिए इसे मनाया जाता है। थीम क्या है? The role of indigenous women in the preservation and transmission of traditional knowledge. Theme वगैरह आपको याद नहीं रखनी है, लेकिन ये दिन याद रखना आप। चलो आप मुझे बताओ, कौन सा राज्य भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वैधशाला बनाएगा? तो इसका उत्तर होगा उड़ीसा। और आपको याद होगा उड़ीसा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री का भी अभी निधन हो गया था, उनका नाम है हेमानंद बिस्वाल। और अभी हमारी पहली आदिवासी और दूसरी महिला प्रेसिडेंट कौन बनी है? द्रौपदी मुर्मू। कौन से नंबर की याद रखना? पंद्रहवें नंबर की। वाइस प्रेसिडेंट अभी फोर्टीन्थ नंबर के बने हैं जगदीप धनखड़। और हमारे नए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन बने? U U Lalit, forty ninth number के। चलो आप मुझे बताओ, अभी किस रेलवे स्टेशन का नाम ट्राइबल आइकॉन तात्या भील के नाम पे रखा गया था? इंदौर के पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम। और ट्राइफेड आदि महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया था? हमारी बॉक्सर एमसी मैरी कॉम को। अब देखो इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है। तो एक अगस्त को हमने तीन डे मनाए थे, world lung cancer day, Muslim महिला अधिकार दिवस यानी कि मुस्लिम वुमेन्स राइट डे और वर्ल्ड वाइड वेब डे। 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस होता है और 9 अगस्त को नागासाकी डे होता है। 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस, नेशनल हैंडलूम डे, और 7 अगस्त को ही राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस मनाया। 8 अगस्त को आसियान डे मनाया। अभी 9 अगस्त को ये विश्व आदिवासी दिवस। 10 अगस्त को हमने विश्व जैव ईंधन दिवस मनाया, वर्ल्ड बायोफ्यूल डे, और 10 अगस्त को ही वर्ल्ड लायन डे भी मनाया। ये भी याद रखना। बढ़ते आगे।
चलो बताओ, अभी हाल ही में किस देश के मशहूर एम्पायर रूडी कर्टजन का निधन हो गया? तो आंसर होगा दक्षिण अफ्रीका। तो साउथ अफ्रीका के मशहूर अंपायर थे रूडी कर्टजन, जिनका भी कार एक्सीडेंट में निधन हो गया। इनकी उम्र थी 73 ईयर। कर्टजन ये स्लो फिंगर ऑफ डेथ के लिए काफी मशहूर थे। दरअसल किसी बल्लेबाज के आउट होने का फैसला देते समय वे काफी धीरे हाथ उठाते थे, इसी वजह से उन्हें स्लो फिंगर ऑफ डेथ कहा जाता था। आपको याद है अभी इंग्लैंड के लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम सुनील गावस्कर के नाम पे रखा गया था। चलो आप मुझे बताओ, पुरुषों के टेस्ट मैच में मैच अधिकारी बनने वाली पहली एम्पायर, पहली महिला एम्पायर कौन बनी? तो आंसर होगा क्लेयर पोलोसेक। याद रखना। बढ़ते आगे, कातुपल्ली शिपयार्ड ये किस राज्य में स्थित है? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। अब ये आपके न्यूज में क्यों आया? एक्चुअली में इतिहास में पहली बार अमेरिका का एक नेवी शिप है जिसका नाम है US navy ship Charles Drew. ये अभी रिपेयरिंग के लिए यहां पर आया है। ये लार्सन एंड टुब्रो का शिपयार्ड है, याद रखना। कातुपल्ली शिपयार्ड जो कि मिलेगा आपको तमिलनाडु के चेन्नई में। तो पहली बार अमेरिका का कोई नेवी शिप हमारे यहाँ पे सर्विस के लिए आया, रिपेयरिंग के लिए आया। तो न्यूज ये है और पहली बार हुआ इसलिए इंपॉर्टेंट है। और यहीं से स्टैटिक प्रश्न निकाल के मैंने रख दिया कि कातुपल्ली शिपयार्ड ये कहां पर है, तो आंसर होगा तमिलनाडु में। आपको ये तो पता है भारत और अमेरिका के बीच में टू प्लस टू बैठक होती है, और ये अमेरिका के साथ ही नहीं करते हम, क्वाड देशों के साथ, जैसे कि अमेरिका हो गया, जापान हो गया, ऑस्ट्रेलिया, इनके साथ हम टू प्लस टू वार्ता करते हैं जिसमें डिफेंस के ऊपर डील की जाती है। लेकिन India ने अमेरिका के साथ एक और डील साइन की थी जिसका नाम है logistic exchange memorandum of agreement. 2016 में इस पे साइन किया गया था। इसमें क्या है, मान लो कभी किसी जहाज या एयरक्राफ्ट में टूट फूट या खराबी होगी तो वो आपस में मिलके हम सॉल्व कर लेंगे। अगर अमेरिका का जहाज India के किसी पोर्ट पर रुकना चाहता है तो रुक सकता है। उसी तरह से भारत का कोई शिप अगर अमेरिका के किसी बंदरगाह यानी कि पोर्ट पर रुकना चाहता है तो रुक सकता है। उसी तरह से अगर जहाज वगैरह किसी की रिपेयरिंग करानी है तो वो आपस में मिलजुल करके कर सकते हैं, हम उनसे करवा लेंगे, वो हमसे करवा लेंगे। ये एग्रीमेंट है, ये डील है, उसी के तहत ये यहां पर रिपेयरिंग के लिए आया। तो कहां पे आया? कातुपल्ली शिपयार्ड में। चलो आप मुझे बताओ, भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत किसने बनाया इसको? कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने। और आपको याद होगा अमेरिका से हमने रोमियो हेलीकॉप्टर लिए, टोटल हम बनवा रहे हैं, टोटल हम ले रहे हैं 24, जिसमें से अभी दो आ गए हैं। अभी ये दो कहां पे उतरे थे? कोचिन शिपयार्ड में ही उतरे थे। और कोलकाता पोर्ट का नाम अभी बदल के क्या कर दिया? श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट, ये भी आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे।
चलो बताओ, अभी हाल ही में नीति आयोग की सातवीं शासी परिषद की बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो आंसर होगा नरेंद्र मोदी। देखो आप जानते हो नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, वर्तमान में है नरेंद्र मोदी। अब नीति आयोग के अंडर में एक मीटिंग का आयोजन किया जाता है, गवर्निंग काउंसिल यानी कि शासी परिषद की बैठक। अभी इसका ये सातवां संस्करण था, कब? सात अगस्त को। और अभी ये जो बैठक हुई यहाँ पे थ्री टी शब्द सामने आया। थ्री टी का मतलब आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ट्रेड, टूरिज्म और टेक्नोलॉजी। इसी के ऊपर यहाँ पे चर्चा हुई थी जिसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री जी ने की। इसी तरह से आपको याद होगा अभी जीएसटी काउंसिल की फोर्टी सेवेंथ नंबर की बैठक हुई थी, कहाँ पे? देखो ये क्वेश्चन मैं आपसे क्यों पूछ रहा हूँ, क्योंकि काफी टाइम हमने इस पे चर्चा भी की थी कि ये वाली बैठक होनी है कहाँ पे, श्रीनगर में, लेकिन लास्ट टाइम में ये वेन्यू चेंज हो गया इसका और फिर ये बैठक हुई चंडीगढ़ में। ये मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको हो सकता है ये याद हो, ये श्रीनगर में होनी थी, एग्जाम में आ जाए तो आपके माइंड में रहे श्रीनगर में हुई थी ये तो, लेकिन याद रखना श्रीनगर में फिर कैंसिल हो गई थी और कहाँ पे हुई थी, चंडीगढ़ में हुई थी। आपको याद है योजना आयोग के जगह पे लाया गया था नीति आयोग को 2015 में, यानी कि इसकी स्थापना होती है 1 जनवरी 2015 को। फुल फॉर्म क्या होती है? National Institute for Transforming India. अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते नरेंद्र मोदी हैं। अभी उपाध्यक्ष नए बन गए, क्या नाम है? डॉक्टर सुमन के बेरी। और इसके पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगड़िया। नए सीईओ बन गए परमेश्वरन अय्यर। किन की जगह आए ये? अमिताभ कांत की जगह। और आप जानते हो अभी जी ट्वेंटी का शेरपा बनाया गया है पीयूष गोयल की जगह, किसे? अमिताभ कांत को ही। वैसे नीति आयोग के पहले सीईओ कौन है? सिंधु खुल्लर थे। आप जानते हो नीति आयोग ने अभी state energy and climate index, राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक जारी किया था, जिसमें बड़े राज्यों में गुजरात टॉप पे, छोटे राज्यों में गोवा टॉप पे और यूनियन टेरिटरीज में चंडीगढ़ टॉप पे रहा। नीति आयोग ने इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 को भी जारी किया था, जिसमें बड़े राज्यों में कर्नाटक टॉप पे था, छोटे में मणिपुर और यूटी में चंडीगढ़। उसी तरह से अभी एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2021 भी जारी किया था, निर्यात तैयारी सूचकांक 2021, जिसमें गुजरात टॉप पर था। तो ये आप ध्यान रखना। बढ़ते आगे, चलो बताओ, अगस्त 2022 में चुनाव आयोग ये किस शहर में एशियाई क्षेत्रीय मंच की एक आभासी बैठक की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। तो चुनाव आयोग ये 11 अगस्त 2022 को नई दिल्ली में एशियाई क्षेत्रीय मंच की एक आभासी बैठक यानी कि वर्चुअल बैठक की मेजबानी करेगा। इसका थीम क्या है? चुनावों को समावेशी, सुगम और सहभागी बनाना। ये सितंबर 2022 में National Electoral Institute of Mexico के द्वारा आयोजित किए जाने वाले लोकतंत्र के लिए वैश्विक शिखर सम्मेलन का अग्रदूत होगा। इसकी अध्यक्षता हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार करेंगे। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की।
तो कल के वीडियो में आपसे क्या पूछा था, बारहवां डिफेंस एक्सपो अभी अक्टूबर में होगा, कहाँ पे? तो आंसर होगा गुजरात के गांधीनगर में। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और एक बार फिर याद दिला दूं, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो देख लीजिएगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको एक ही जगह पे मिल जाएंगे एक साथ, ताकि आपको याद रखने में आसानी हो। सभी सेलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हुए हैं ताकि आपके एग्जाम में यहां से जो प्रश्न बनेगा वो आपका गलत ना हो। और इन सभी क्वेश्चंस का भी क्विज बना करके अपलोड कर दिया आपकी crack EXAM Application पे, PDF भी आपको मिल जाएगी। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।